पिछले कुछ समय से पासवान समाज लगातार इस बात की मांग कर रहा है, चौकीदारी में जो आरक्षण खत्म किया गया है पासवान समाज का, उसको वापस से बहाल कर दिया जाए और नए सिरे से इस बात की तैयारी की जाए और पासवानों के लिए वैकेंसी निकाला जाए। इसको लेकर के उन्होंने पटना में मार्च तक किया था, जिसके लिए पुलिस से लाठीचार्ज हुई थी और उसके बाद पुलिस ने उनको जमकर के पीटा था। लेकिन इस पर अभी तक चिराग पासवान का कोई बयान नहीं आया है। वो चिराग पासवान जिसको बिहार में पासवानों का सर्वमान्य नेता माना जाता है, उनका बयान अभी तक इस मामले पर एक भी नहीं आया है। कोई टीका टिप्पणी उन्होंने इस बारे में नहीं की है। लेकिन चाचा पशुपति पारस अब इस मामले में चिराग पासवान को पीछे छोड़ दिए हैं। हुए पशुपति पारस ने सबसे पहले तो इस बात के लिए पुलिस की निंदा की है कि पुलिस के द्वारा पासवान समाज के ऊपर लाठीचार्ज किया गया। पशुपति पारस कहते हैं कि ये उनके हक की मांग है और इसके लिए पुलिस को लाठीचार्ज नहीं करना चाहिए।